मित्रों नमस्कार, मैं हूं आचार्य रामकृष्ण शास्त्री और आपका प्रिय यूट्यूब चैनल Astrologer Expert में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे जैसा कि प्रेत बाधा दोष क्या होता है और वास्तव में प्रेत बाधा दोष होता है अथवा नहीं होता है, इसके बारे में हम आपको इसका विस्तृत जानकारी के साथ में इसके प्रूफ अथवा वर्णन भी हम आपको करके सुनाएंगे। सर्वप्रथम प्रेत बाधा वास्तविक होता है कि प्रेत होता क्या है। जब किसी मनुष्य का अकाल मृत्यु हो जाता है और उसका तेरह दिन के अंदर होने वाले जो भी गायत्री से लेकर गरुड़ पुराण से लेकर जो भी विधि इसके बीच में किया जाता है, पिंडदान इत्यादि, अगर वो सही तरीके से संपन्न नहीं होता तो उसे मुक्ति का मार्ग सरल नहीं बन पाता। इसलिए उसके जो आत्मा है वो वायुमंडल पर भटकता है, हमारे आसपास उसका आत्मा घूमता रहता है और जब वो परेशान होता है तो घर के किसी सदस्य अथवा किसी भी कमजोर ग्रह अथवा कोई भी उसको प्रेम, जैसा कि मीठा हो गया, खुशबूदार चीज हो गया, अगर ये चीज लगा के बाहर निकलते, खा के बाहर निकलते हैं तो उसकी आत्मा उसके अंदर प्रवेश कर जाता है। प्रवेश करने पर उसको सबसे पहले जैसे ही रात का समय होगा अथवा दिन में दो बजे के बाद शरीर में घुटन महसूस होना और मन एकाग्र नहीं हो पाना, शरीर में घुटन अथवा सिर में दर्द महसूस होना और किसी से बात करने का मन नहीं करना, बहुत सारा क्रोध उत्पन्न होना, ये सभी प्रेत बाधा का लक्षण होता है। तो प्रेत बाधा का लक्षण से बाहर निकलने के लिए अथवा प्रेत बाधा किस प्रकार इसको दूर करें, इसके लिए जानकारी के लिए है कि आप सबसे पहले त्रिपिंडी कराएं, तीन पिंड बनाएं, पितरों के लिए, प्रेत के लिए और देवताओं के नाम के तीन पिंड लेकर आप पिंडदान करें, जिसमें जौ तिल उस पिंड बनाएं। पिंड बनाने के बाद देवताओं के लिए, पितरों के लिए और प्रेत के नाम से तीन पिंड के ऊपर कच्चा दूध और जौ तिल मिलाकर स्नान करने के बाद वो गाय को आप खिला दें। किसी ब्राह्मण द्वारा राख और हल्दी ले, राख और हल्दी लेकर लोहे के चाकू से उसको इस तरह से और इस तरह से हैज आकार में आप उसको काट लें। काटने के बाद गायत्री मंत्र अथवा हनुमान चालीसा का पारण करते हुए उन्हें तिलक लगाएं और उसे अभिमंत्र करा हुआ धागा पहनाएं या फिर किसी योग्य ब्राह्मण अथवा कोई भी इसको झाड़ फूक करने वाले के पास ले जाकर आप उसे झाड़ फूक कराएं और जो भस्म अथवा जो हल्दी मैंने बताया है उसे एक जगह मिलाकर उन्हें तिलक लगाएं और दिन में प्रातः और दोपहर और शाम ये तीनों समय उसको सेवन कराएं और अकेले ना छोड़ें। मीठा खुशबूदार चीज इतने चार पांच दिन बंद कर दें और इसी तरीके से निरंतर आप ये कार्य कराएंगे तो जो भूत अथवा प्रेत की जो समस्या से आप जूझ रहे हैं इससे आपको छुटकारा मिलेगा। प्रेत बाधा के लिए सबसे पहले प्रेत बाधा से बचने के लिए विशेषकर महिलाओं को बाल खोल खोल कर, मीठा खाकर और खुशबूदार चीज़ लगाकर, ये तीन तीनों चीज़ लगाकर कभी घर से बाहर नहीं निकलना चाहिए। तीनों का कॉम्बिनेशन होने पर कितने भी ग्रह मजबूत हो उस महिलाओं को ये चीज़ अटैक करता है। इसलिए इस चीज़ से आप विशेष सावधान रहेंगे। और अगर इस प्रकार की कोई सिचुएशन आपको फील हो रहा है कि सिर में दर्द होना, घुटन महसूस होना, किसी को बात शेयर नहीं कर पाना, एकाग्र नहीं हो पाना, किससे बात करने का मन नहीं करना, तो अगर इस प्रकार की समस्या है, रात को नींद नहीं आना, तो आप सहज होकर किसी ब्राह्मण के पास जाएं, उन्हें झाड़ फूक कराएं और ये जो समस्या है इससे निकलने के लिए आप उनसे कुछ राय लें। विशेषकर हनुमान चालीसा का पाठ, ओम जय राम श्री राम जय जय राम, इस मंत्र का अनंत जाप करते रहें, जिससे ये समस्या से आप बाहर निकल जाएंगे। उसके बाद हो सकता है भगवान गणेश जी के मंदिर में अथवा माँ भगवती के मंदिर में जाकर निरंतर पाँच दिन तक आप दर्शन करें। पीली सरसों आप जिस खाट पे अथवा तखत पे सोते हैं उसके खाट पर पीली सरसों पीले कपड़े में रखकर आप सोएं और तकिए के नीचे अथवा आगे भाव में जहां भी हो आपके सिर के साइड में एक गिलास में सादा जल रखें और उसको ढकना नहीं है, जो तो रखें। और प्रातः उठने के बाद सबसे पहले वो जल ले जाकर किसी हरे पेड़ के नीचे आप दें, जिससे आपको जो भूत प्रेत की जो साया है अथवा जो प्रेत बाधा है, आपको जो समस्या से आप जूझ रहे हैं, इस समस्या से निकलने के लिए आपको सहज मार्ग प्रदत्त होगा। हस्त मित्र, आज इतना ही। क्या समस्या है आप हमारे चैनल पर जाकर कमेंट्स करें और अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें। क्या समस्या है, संतान बाधा, घर घर में प्रेत बाधा, ऊपरी बाधा से लगायत सभी प्रकार की जानकारी आप हमसे आप जुटा सकते हैं। उसके लिए संपर्क सूत्र है double eight double nine double zero double seven और फाइव जीरो। संपर्क करने से पहले आप इसी नंबर पे हमारा जो परामर्श शुल्क होगा वो आप पे करने के बाद आप आगे बढ़ें, जिससे आपको सभी प्रकार की बाधा से छूटने के लिए आपको मार्ग सहज हो सके। हरिओम।